अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं Zamin Shah, MSc agri honours entomology, Sindh agriculture university Tando Jam. Friends, आज मैं आपको बताऊंगा प्याज प्याज पे पोटाश और Sulphur ka istemal. Friends, प्याज पे पोटाश और Sulphur का लाजमी इस्तेमाल होना चाहिए और इसके बहुत ही फ़ायदे हैं। पहले तो मैं आपको बताता हूँ पोटाश के कौन से फ़ायदे हैं। फ्रेंड्स, जब हमारा ओनियन क्रॉप है मैच्योर हो जाए, बल्ब स्टेज पे आ जाए, फ्रूटिंग स्टेज पे आ जाए, तो हमें पोटाश जो है पानी में फ्लड करना चाहिए। इससे ये होगा हमारे जो प्याज की जो बल्ब स्टेज की है वो साइज़ बढ़ेगी, बल्ब की साइज़ बढ़ेगी और हमारा जो प्याज है वो हेल्दी होगा। और Sulphur ka istemal क्यों लाजमी है? फ्रेंड्स, Sulphur का इसलिए इस्तेमाल लाजमी है, जब हम Sulphur फ्लड करके चलाते हैं तो प्याज की जो रूट्स होती है उसमें फंगस वगैरह होता है, वो क्लियर हो जाता है, फंगस ख़त्म हो जाता है। और फ्रेंड्स, Sulphur ज़मीन के लिए भी फ़ायदेमंद है। जब हम Sulphur फ्लड करके चलाते हैं तो ज़मीन को भी ठंडा रखता है, उसकी पीएच लेवल को मेंटेन रखता है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको ऐसी प्रोडक्ट बताऊंगा जिसमें पोटाश भी है और Sulphur भी है। फ्रेंड्स, ये प्रोडक्ट है जिसका नाम एजाट्रोल है, इसमें 50% पोटाश है, 17% Sulphur है। ये प्रोडक्ट बहुत ही अच्छी है, ये आप फ्लड करके पानी में चलाएं, आपके प्याज की जो साइज़ भी बढ़ेगी और आपकी ज़मीन की पीएच भी मेंटेन रहेगी, ज़मीन ठंडी रहेगी। और अगर आप वीडियोस चाहते हैं कि मैं और वीडियोस बनाऊं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अल्लाह हाफिज़।